जलवायु परिवर्तन अब फसलों के लिए बड़ी चुनौती बनता जा रहा है। साथियों, अब देखा जाए तो मार्च और अप्रैल में कभी-कभी बारिश होने के बाद में सर्दियों जैसी ठंड पड़ने लगती है। तो ये जो मौसम का बदलाव है और सर्दियों के टाइम पर गर्मी पड़ती है, तो ये जो बदलाव है मौसम का, ये फसलों के लिए एक बड़ी चुनौती है, क्योंकि ये ऐसे फैक्टर्स हैं जो एक्सटर्नल हैं, बाहर के फैक्टर हैं, इन्हें किसान कंट्रोल नहीं कर सकते। इसलिए वैज्ञानिकों ने काफ़ी समय से रिसर्च करी थी कि जो टेम्परेचर बढ़ रहा है उसको हम कैसे नियंत्रित कर सकते हैं। तो उन्होंने देखा कि एक तत्व सिलिकॉन जो है वो काफ़ी हद तक फसलों पर जो एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं उनको कंट्रोल करने में सहायक होता है, और ये पौधे के ऊपर एक ऐसी परत बना देता है जिससे कि जो बाहरी रोग होते हैं उनको कंट्रोल करने में मदद मिलती है पौधे को। तो ये रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित करने में सहायक होता है, कोशिका भित्ति को विकासशील बनाने में ये मददगार होता है, पौधे के संपूर्ण वनस्पतिक विकास में ये सहायक है। ये रिसर्च अभी की जल्दी की रिसर्च है जिसमें ये क्लियर हुआ है। तो साथियों, आज का मुख्य टॉपिक है सिलिकॉन, और सिलिकॉन के बारे में जानते हैं आज बहुत कुछ। तो साथियों, धरती पर लगभग 24% तक सिलिकॉन पाया जाता है। इतनी बड़ी मात्रा में सिलिकॉन होने पर भी पौधे को ये सीधे नहीं मिल पाता, क्योंकि ये पानी में अघुलनशील होता है, यानी पानी में घुलता नहीं है, इसलिए पौधे को नहीं मिल पाता। अब सिलिकॉन को पौधे किस रूप में लें, तो इसमें यूपीएल कंपनी वालों की भी एक बड़ी रिसर्च के बाद एक प्रोडक्ट लॉन्च हुआ था gainexa के नाम से, और इसमें इन्होंने 0.6% में सिलिकॉन को सैलिसिलिक एसिड के रूप में कन्वर्ट किया और फिर इसको इन्होंने लॉन्च किया। तो साथियों, सिलिकॉन को सैलिसिलिक एसिड के रूप में पौधे एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ग्रहण कर लेते हैं, और सैलिसिलिक एसिड के बहुत ज़बरदस्त फायदे पौधों में देखने को मिलते हैं। साथियों, सैलिसिलिक एसिड को जैसे अभी गेहूं की फसल में जब टेम्परेचर बढ़ता है तो बालियां एक साथ सूखने लगती हैं, जिससे कि दाने का वजन कम हो जाता है, दाने की जो ग्रोथ है वो रुक जाती है और एकदम पौधा पकने के लिए चला जाता है, जिससे कि हमारे उत्पादन पर सीधे इफेक्ट पड़ता है। सैलिसिलिक एसिड का स्प्रे अगर इस अवस्था में कर दिया जाए तो ये पौधे को टेम्परेचर सोखने की जो क्षमता है उसको कंट्रोल करता है। इसे नियंत्रित करने से पौधे का दाना जो है वो पूरा भरता है, दाने में वजन अच्छा रहता है और उत्पादन पर इफेक्ट इतना ज़्यादा देखने को नहीं मिलता। साथियों, सिलिकॉन इसलिए आवश्यक हो गया है आज की डेट में कि बायोटिक स्ट्रेस और एबायोटिक स्ट्रेस, जो हमारी फसलें हैं, ये दो प्रकार के दबाव झेल रही हैं, जिसमें पहला है बायोटिक दबाव। बायोटिक का मतलब हो गया कि बहुत सारे रोग होने के कारण फसलों पर एक प्रेशर रहता है, दबाव रहता है कि फसलें किस किस रोग से लड़ें। और दूसरा एबायोटिक दबाव, बहुत सारे बदलाव हमारे मौसम में हर बार होते हैं और बद, मौसम के बदलावों के कारण फसल पर एक प्रेशर आता है, दबाव आता है, जिसे पौधों को झेलना होता है और उससे झेलने के लिए पौधों को रोग प्रतिरोधक क्षमता चाहिए, क्योंकि हर दिन नए मौसम को झेल पाना फसलों के लिए संभव नहीं है। और जब फसलें झेलती हैं तो फिर उन्हें रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित करने के लिए सिलिकॉन की ज़रूरत पड़ती है और सिलिकॉन पानी में घुलनशील नहीं होता, इसलिए नहीं मिल पाता। इसी वजह से 0.6% में सैलिसिलिक एसिड का उपयोग करना ज़्यादा बेहतर साबित होता है फसलों के लिए। साथियों, आप जान लेते हैं कि सैलिसिलिक एसिड पौधों के अंदर काम कैसे करता है। तो सैलिसिलिक एसिड को हम किसी भी रूप में अगर पौधे तक पहुंचा देते हैं, यानी स्प्रे के माध्यम से अगर पौधे को देते हैं, तो पौधे के अगर ये पत्ते पर टच हो जाता है तो ये सिस्टमेटिक की तरह काम करेगा। ये तने में चला जाता है, पौधे की जड़ों तक चला जाता है, पौधे में फूल और फल की अवस्था तक चला जाता है, तो ये पूरे पौधे में फैल जाता है और ये सिस्टमेटिक है। इसी वजह से पौधे के संपूर्ण विकास में सहायक होता है। पौधे के तने में, पत्तियों में, फूल और फल की अवस्था में भी ये सहायता करता है। साथियों, सैलिसिलिक बिल्कुल नेचुरल तत्व है और ये किसी भी टाइप से एसिडिक नहीं होता। ये किसी भी टाइप का कोई केमिकल नहीं है। ये पौधों में भी विशेषकर पाया जाता है, गुलाब के पौधों में बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। इसीलिए इसे जो भी तने वाले पौधे होते हैं उनमें अगर हम लगाएं तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिलते हैं। जैसे गुलाब हो गया, कपास हो गई, गन्ना है, धान में तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है इसकी। ये धान को पकने में, बढ़वार में और हर तरह से इसकी हेल्प करता है। साथियों, ये एक हल्का फंगिसाइड है। अगर पौधे में हल्के किसी भी टाइप की फंगस है उसे कंट्रोल कर देता है। अगर मानो किसी के फल गिर रहे हैं पौधे के, तो गिरते हुए फलों को रोकने में बहुत सहायक होता है। फूल ज़्यादा झड़ रहा होता है वहाँ पर ये सहायक होता है फूल को रोकने में, फूल की मात्रा बढ़ाने में भी ये सहायता करता है। तो ये हल्के फंगिसाइड के साथ में बिल्कुल एक नेचुरल प्राकृतिक तत्व है, इसका उपयोग आप भरपूर मात्रा में कर सकते हैं। साथियों, agriculture ग्रेड में सैलिसिलिक एसिड को यहाँ यूपीएल कंपनी ने gainexa के नाम से तैयार किया है और इसमें इन्होंने 0.6% सैलिसिलिक एसिड के रूप में इसे तैयार किया है। इसमें इंग्रेडिएंट भी सिर्फ सैलिसिलिक एसिड ही है और ये डोज में अगर हम बात करें तो धान में 500 ml प्रति एकड़ के हिसाब से लगा दें सफिशिएंट रहता है। यानी जो भी अनाज वर्गीय फसलें हैं, धान, गेहूं, मक्का, ज्वार, बाजरा, अगर इनमें हम लगाते हैं तो 500 ml प्रति एकड़ की डोज लगा दें सफिशिएंट रहेगी। अगर मानो गन्ना, कपास और हमारे गुलाब जैसे जो तने वाले पौधे हैं, अगर उनमें हम लगाते हैं तो हमें यहाँ पर एक लीटर प्रति एकड़ तक की डोज इसकी डालनी होगी, उससे हमें ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। साथियों, अगर बात करें हम फूल और फल की अवस्था में, तो फूल और फल की अवस्था में इसे हमें दो बार उपयोग करना चाहिए। जब हम फूल बनने की अवस्था देख रहे हो पौधे में, उसे 10 से 15 दिन पहले उपयोग करें और जब फूल छिटकने वाला हो, यानी फूल छिटकने के बाद फल बनने की अवस्था होती है, तो फल बनते समय हमें एक स्प्रे इसका हल्का तब कर देना चाहिए, तब हमें और ज़्यादा फल देखने को मिलते हैं पौधे पर। साथियों, अब यहाँ पर सैलिसिलिक एसिड के कुछ टेक्निकल पॉइंट्स जान लेते हैं। तो इसका मोड ऑफ एक्शन क्या रहता है, वो सिस्टमेटिक है। जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर हम पत्तों पर इसे लगा देते हैं तो ये पूरे पौधे में फैल जाता है, तने के माध्यम से सारे पौधे में चला जाता है। दूसरा, ये कितना एसिडिक है, तो ये एसिडिक नहीं है क्योंकि ये प्राकृतिक तत्व है। अगला, इसको हम किन किन तत्वों के साथ मिला सकते हैं, तो हम इसे इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड के साथ भी मिला सकते हैं क्योंकि ये प्राकृतिक में आता है और ये कोई भी केमिकल के साथ में रिएक्शन नहीं करता है। लेकिन फिर भी आप इसे मिला के देखें, अगर पेस्ट हमारा गाढ़ा हो जाता है या फटता है तो इसे उपयोग में ना लाएं। साथियों, फिर बात करते हैं कि इसे हमें कितनी डोज के साथ में स्प्रे करना चाहिए। तो इसे लगभग 180 से 200 लीटर पानी के साथ में ही प्रति एकड़ ज़मीन में स्प्रे करें। अगर मानो अनाज वर्गीय फसलें हैं तो 500 ml ले लें, और जो भी हमारी बड़ी फसलें हैं, गन्ना वर्गीय और तना वर्गीय फसलें, उनमें हमें यहाँ एक लीटर स्प्रे करना होगा। और बेल वर्गीय जो भी फसलें हैं वो फूल छिटकने से हमें 10 दिन पहले अगर लगाते हैं तो वो फूल की मात्रा को बढ़ाएगा, और फूल बनने के बाद में जब फल बनने की अवस्था होती है उसमें लगाते हैं तो ये फल को भी बढ़ाएगा। इसमें हमें बहुत अच्छे उत्पादन देखने को मिलेंगे। साथियों, सैलिसिलिक एसिड हमारे मौसमी परिवर्तन के द्वारा जो पौधे पर दबाव आता है उस पर फोकस करता है और उसे ये कंट्रोल करता है पूरी तरह से। तो साथियों, ये एबायोटिक स्ट्रेस को कंट्रोल करने में सहायक होता है। साथियों, ये मिर्च के पौधों में भी फूल और फल बढ़ाने में सक्षम होता है। आप मिर्च के पौधों में भी इसका प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं और स्प्रे के माध्यम से लगाएं, ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो आशा करता हूं आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। सिलिकॉन और सैलिसिलिक एसिड के बारे में आपको भरपूर जानकारी यहाँ मिली होगी, फसलों से रिलेटेड जहाँ तक सवाल है, और फसलों में आप इसका उपयोग भी करेंगे। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगा। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान।